Hello everyone, welcome to my another video. तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे रामायण पार्ट 5 सुंदरकांड। तो इससे पहले वाले जो चैप्टर थे उनके प्रश्न उत्तर हम कर चुके हैं। जिन्होंने नहीं देखी है वो वीडियो तो आप मेरे चैनल पे जाकर उन वीडियो को देख सकते हैं। तो शुरू करते हैं इसके प्रश्न उत्तर। तो इसमें प्रश्न नंबर 1 है, समुद्र पार कर हनुमान लंका में किस प्रकार पहुंचे, मार्ग में उनको क्या-क्या कठिनाइयाँ हुई। तो इसका जो उत्तर है जो इस प्रकार से है, महेंद्र पर्वत पर खड़े होकर हनुमान ने अनंत सागर को लहराते हुए देखा। पवन देवता का स्मरण कर उसने उड़ना शुरू किया। मतलब जो हनुमान जी थे उन्होंने पहले उस अनंत सागर का मतलब हुआ जिसका कभी अंत नहीं हो सकता, ऐसे विशाल सागर को उन्होंने पर्वत पर खड़े होकर देखा। तो और उन्होंने क्या किया, पवन देवता का स्मरण किया और उड़ना शुरू किया। तो नागों की माता सुरमा ने उसकी परीक्षा ली। तो नागों की माता थी सुरमा, उसने हनुमान की परीक्षा ली। फिर हनुमान उसके विशाल मुंह में घुसकर बाहर निकल आए। फिर सिंहिका राक्षसी ने उसे पकड़ लिया। हनुमान उसका पेट फाड़कर उसको मारकर आगे बढ़े और लंका पहुंच गए। तो ये पूरा बताया गया है कि हनुमान किस प्रकार से लंका पहुंचे और मार्ग में उनको क्या-क्या कठिनाइयाँ हुई। तो इसको आप 1 से 2 बार पढ़ेंगे तो एकदम से आपको ये लर्न भी हो जाएगा। प्रश्न नंबर 2 है, लंका यात्रा में हनुमान ने अपने बल और अपनी बुद्धि दोनों का परिचय दिया है, दोनों के उदाहरण दो। तो सबसे पहले बुद्धि का उदाहरण है कि नाग माता ने जब उसे निगल लिया तो उसने अपनी बुद्धि का परिचय देकर सूक्ष्म रूप धारण करके बाहर निकल आए। तो उन्होंने क्या किया, अपनी बुद्धि का परिचय दिया और अपना छोटा रूप करके वो सुरमा के मुंह से बाहर निकल आए। तो फिर बल का प्रयोग उन्होंने कैसे किया, तो इसके बारे में आगे लिखा है, जब सिंहिका ने उसकी परछाई पकड़कर उसे निगल लिया। क्या किया सिंहिका राक्षसी ने? जब उसकी परछाई पकड़कर उसे निगल लिया तो उसने अपने बल का प्रयोग करके अपने नाखूनों से उसका पेट फाड़ दिया और बाहर निकल आए। तो क्या किया उन्होंने? जब सिंहिका राक्षसी ने उसकी परछाई को पकड़कर निगल लिया तो उसने अपने बल का प्रयोग करके अपने नाखूनों से उसका पेट फाड़ दिया और बाहर निकल आए। तो मुझे लगता है कि ये प्रश्न भी आपको समझ में आ गया होगा। तो इसको भी जब एक दो बार आप रीड करेंगे तो आपको लिखते लिखते ही याद हो जाएगा, सुनते सुनते ही याद हो जाएगा। तो बच्चों, अगला प्रश्न है, सीता और हनुमान की भेंट का वर्णन संक्षेप में करो। तो इसका उत्तर है, सीता और हनुमान की भेंट का वर्णन, मतलब भेंट का मतलब क्या हुआ कि सीता और हनुमान जो है किस प्रकार से मिले। तो शुरू करते इसका उत्तर। जब हनुमान सीता को खोजते खोजते अशोक वाटिका पहुंचे तो उनकी नज़र सीता पर पड़ी। क्या हुआ? जब हनुमान सीता को खोजते खोजते अशोक वाटिका में पहुंचे तो उनकी नज़र सीता पर पड़ी। तभी वहां रावण आया और सीता को डराया, धमकाया और चला गया। राक्षसी त्रिजटा ने दूसरी राक्षसियों को सीता की सेवा करने को कहा। फिर फिर हनुमान ने पेड़ से ही राम कथा सुनाई। क्या किया? जब रावण वहां से चले गए तो हनुमान ने क्या किया? पेड़ से ही हनुमान ने पेड़ से ही राम कथा सुनाई। लेकिन सीता के मन में बार बार संदेह उठ रहे थे। तभी अंत में हनुमान ने राम की दी हुई अंगूठी दी। मतलब सीता को जो है राम की, हनुमान की जो बात थी उस पर संदेह उठ रहे थे, उनको शंका हो रही थी कहीं ये कोई दुश्मन तो नहीं। तभी जो है हनुमान ने राम की दी हुई अंगूठी सीता माता को दिखाई। तभी सीता को भरोसा हो गया और अपना चूड़ामणि राम को देने के लिए कहा। अंगूठी देकर ही सीता को जो है विश्वास हो गया कि हनुमान जी को राम ने ही भेजा है। तो I hope ये भी आपको समझ में आ गया होगा। तो अगला जो लास्ट प्रश्न है, प्रश्न नंबर चार, लंका दहन का संक्षेप में वर्णन करो।
तो लंका दहन का मतलब कि लंका किस प्रकार से जली, उसका वर्णन करना है। तो सीता से विदा लेने पर हनुमान ने अशोक वन उजाड़ दिया। जब सीता को उन्होंने, सीता से उन्होंने विदाई ली हनुमान ने, तो उसने क्या किया, अशोक वन को उजाड़ दिया। जब रावण को पता चला तो उसने अपने वीर पुत्र अक्षय कुमार को हनुमान से युद्ध करने भेजा। क्या किया, जब रावण को पता चला तो उसने क्या किया, अपने वीर पुत्र अक्षय कुमार को हनुमान से युद्ध करने के लिए भेज दिया, लेकिन वह मारा गया। तब मेघनाथ हनुमान को पकड़कर रावण के पास ले गया। तो मेघनाथ ने क्या किया, हनुमान को पकड़कर वो उनको रावण के पास ले गए। रावण ने हनुमान की पूंछ में आग लगाकर सारी लंका नगरी में घुमाने का आदेश दिया। ठीक है, फिर उन्होंने क्या किया, हनुमान की पूंछ में आग लगा दी। फिर हनुमान तो हनुमान ने छोटा रूप धारण कर उछल कूद करके सारी लंका को जलाकर राख कर दिया। फिर हनुमान ने क्या किया, अपना रूप छोटा कर लिया और उछल कूद करके सारी की सारी लंका को राख कर दिया। तो ये था लंका दहन का वर्णन। तो I hope कि आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी और सारे प्रश्न आपको, प्रश्न उत्तर सारे समझ में आ गए होंगे। तो आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें और जो मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।